कि बिल्कुल ठीक बात है, देश के प्रधानमंत्री हैं, वो एक रैली में जाना चाहते हैं, नहीं जा पाए, सड़क पर जाम था इसलिए नहीं जा पाए, और अब वो कह रहे हैं कि सुरक्षा में चूक थी। सुरक्षा में चूक अगर थी तो जांच भी होना चाहिए। मैं इस बात से पूरी तरह सहमत हूं, क्योंकि हमने इस देश में देखा है कि पहले एक प्रधानमंत्री और एक पूर्व प्रधानमंत्री को हमने सुरक्षा में चूक की वजह से खोया है, तो हम इसको बहुत हल्के फुल्के ढंग से नहीं ले सकते। अब जांच हो तो किसकी जांच हो? पहली बात, पंजाब सरकार ने, चन्नी ने जो अपनी पत्रकार वार्ता कही है कि एक तो बरसात हो रही है, दूसरा कोरोना फैला हुआ है और कोरोना पर जो गाइडलाइंस का काम है वो केंद्रीय स्तर से हो रहा है, बहुत सारी बंदिशें हैं, प्रतिबंध हैं, लोग नहीं आ पाएंगे, और तीसरा किसान आंदोलन चल रहा है। जब कोई वैधानिक निर्वाचित राज्य सरकार केंद्र को, गृह मंत्रालय को ये राय दे रही है, तो सबसे बड़ी बात यह है कि उस राय की उपेक्षा क्यों की गई? कोई भी नहीं जा सकता फिर तो, अगर स्टेट लेवल पर स्टेट गवर्नमेंट ये राय दे रही है कि कृपया आप आगे आ जाइए, आप अभी ना आए तो अच्छा है, क्योंकि ये तीन बड़े कारण हैं और तीनों बड़े कारण बिल्कुल स्पष्ट हैं। दूसरी चीज, एक तो बात पुष्परंजन जी ने कह दी कि जहां वो जा रहे थे वो दरअसल बीएसएफ की निगरानी में है और बीएसएफ के नियंत्रण में है। बीएसएफ केंद्रीय सुरक्षा बल है और केंद्रीय सुरक्षा बल गृह मंत्रालय के अधीन है। तो केंद्रीय सुरक्षा बल, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की नाकामी वहां कहां रही, ये इस बात पर बात होनी चाहिए, इसकी जांच होनी चाहिए। तीसरा, किसी भी प्रधानमंत्री का, मैं तो 40 साल 45 साल की पत्रकारिता के अनुभव के आधार पर कह सकता हूं कि एसपीजी जो होती है, जिसकी ओर इशारा पुष्प जी ने किया है, मैं और उसको खुल के बात करता हूं कि जो एसपीजी होती है सीधे केंद्र के नियंत्रण में होती है और उसकी प्रधान, किसी भी प्रधानमंत्री के सुरक्षा की जिम्मेदारी एसपीजी के हाथ में होती है। दूसरी चीज, जब तक एसपीजी संतुष्ट नहीं हो जाती तो माफ कीजिए, प्रधानमंत्री चाहे नरेंद्र मोदी हो, चाहे इंदिरा गांधी हो, चाहे राजीव गांधी हो, चाहे कोई भी हो, अमेरिका में भी जब तक उनकी सुरक्षा एजेंसीज क्लियर नहीं कर देती, हरी झंडी नहीं दे देती, तब तक कोई प्रधानमंत्री गाड़ी में बैठता नहीं है, हेलीकॉप्टर में बैठता नहीं है, हवाई जहाज में बैठता नहीं है। तो ये कैसी एसपीजी की जांच थी जिसने प्रधानमंत्री को जो है जाने दिया वहां पे? इसका मतलब तीसरी चूक भी एसपीजी के लेवल पे हुई। चौथी चूक, जब वे एयरपोर्ट पे थे और विकल्प खोज रहे थे, 20 मिनट इंतजार करने का बताया गया। एमआई हेलीकॉप्टर लगे थे वहां पे, तीन हेलीपैड बनाए गए थे वहां पे। एमआई हेलीकॉप्टर ऐसा माना जाता है कि जो मूसलाधार बरसात में भी जा सकता है, और जो विजुअल्स आए हैं मूसलाधार बरसात के नहीं है। और एसपीजी के हाथ में अगर नियंत्रण था तो एमआई हेलीकॉप्टर को, एक हेलीकॉप्टर को उस रूट पर ऊपर ऊपर एरियल ही एरियल सर्वे क्यों नहीं करना चाहिए था कि यह रास्ता खुला है कि नहीं? चलिए एमआई हेलीकॉप्टर को भी छोड़ दीजिए। एसपीजी के मातहत, जैसे चुनाव आयोग के मातहत प्रशासनिक अमला होता है, एसपीजी के मातहत सारी पुलिस प्र, पुलिस प्रशासन होता है। फिर उसमें प्रदेश का मुख्यमंत्री, प्रदेश का डीजीपी जो होता है वो भी एसपीजी के निर्देश पे काम करता है। तो एसपीजी ने क्या देखा ऐसा कि वो रास्ता पूरा साफ है वहां तक? बदल दिया आपने, बदल दिया, कोई बात नहीं, ठीक है, बदल दीजिए। एसपीजी ये करती है कि कम से कम एक घंटे पहले जाके सारा रूट क्लियर कराती है जो रास्ता उन्होंने कराया। एक घंटे पहले जो प्रधानमंत्री की रैलियों का सुरक्षा का कवरेज करते रहे हैं उन्हें पता है कि एक घंटे पहले वहां परिंदा भी नहीं भटक सकता। किसान कहां से भटक गए? चन्नी ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह कहा है कि उन्होंने बीच में कम से कम दो बार, एक बार रेलवे लाइन पर और एक बार और रात को तीन बजे किसानों का धरना प्रदर्शन आंदोलन खत्म कराया है, क्योंकि गृह मंत्री अमित शाह ने उनको फोन किया था सीधे कि भाई ऐसा ऐसा है, आप कराइए। और चन्नी कह रहे हैं कि हमने कराया, लोग लौट गए और ये रूट लौट गए। दस साल तक, मैं देखिए संदेह की बात नहीं है, अब चूंकि जांच का विषय है, तो जो उनके बहुत ही करीबी सहयोगी हैं, जो चंद रोज पहले तक दस साल करीब करीब मुख्यमंत्री रहे हैं कैप्टन, क्या चार किसान, छह किसान, चार छह ट्रॉली उनके ऐसे कॉन्फिडेंस में नहीं होंगे जो एक पटकथा लिखी जाए और वो तुरंत आके वहां प्रकट हो जाएं? हमने देखा है रैलियों में, इसलिए हमने देखा है कि कब कोई पुतला नहीं जला, कोई काले झंडे नहीं हुए, खामोशी से उन्होंने भी चक्का जाम किया था। अगर हम मान भी लें कि किसानों ने रोक दिया तो सुरक्षा में खामी इसलिए नहीं हो सकती कि हमारे प्रधानमंत्री जी तो खुद ही संवाद करना चाह रहे थे। किन्हीं वजहों से, किन्हीं परिस्थितियों से एक साल तक संवाद नहीं हुआ। प्रधानमंत्री जी भी कहते थे कि सिर्फ एक टेलीफोन कॉल की तो दूरी है। अरे तो अब चलिए, टेलीफोन कॉल की दूरी नहीं हो पाई, आपसे अगर दो, दो किलोमीटर या एक किलोमीटर पहले आगे किसान बैठे हुए हैं तो जाके उनसे राम राम कर लो, उनसे संवाद कर लो, उनकी बात कर लो। वो कोई, कोई आतंकवादी तो नहीं थे ना। तो अगर संवाद हो जाता तो भी क्या बिगड़ जाता? प्रधानमंत्री की सुरक्षा में कौन सी चूक थी?
अब ये भी नहीं हुआ तो अब मैं एक और बहुत ही, जिसकी ओर पुष्परंजन जी ने बहुत ही सांकेतिक इशारा किया है कि एमआई हेलीकॉप्टर तैनात थे, हेलीपैड तीन हेलीपैड बनाए गए थे। इसका मतलब यह है कि वेदर डिपार्टमेंट की हरी झंडी थी। वेदर डिपार्टमेंट की हरी झंडी नहीं होती। आज आज हम जिस तरह से जिस दुनिया में हैं, हम भी कहीं जाते हैं तो सात दिन तक वेदर देख के जाते हैं कि वहां ये इतना मौसम ठंडा होगा, ये बारिश की चेतावनी है और सब जगह यहाँ बारिश होगी, यहाँ बाढ़ आएगी, यहाँ तेज मूसलाधार गरज के साथ छींटे पड़ेंगे, ओले गिरेंगे। तो वेदर डिपार्टमेंट ने क्यों चेतावनी नहीं दी, एक बात। दूसरी बात, एटीसी ने क्या उस दिन उस समय पे बठिंडा के एयरपोर्ट पे जहां जब प्रधानमंत्री थे, ठीक उसी समय बठिंडा के आसमान पर एटीसी ने क्या दूसरी फ्लाइट्स को इजाजत दी है? क्योंकि प्रधानमंत्री का विमान बड़ा ताकतवर होता है, वो प्रतिकूल मौसम में भी जा सकता है। और ये जांच का विषय है कि अगर प्रधानमंत्री जब भटिंडा के एयरपोर्ट पे थे और उस आसमान पे एटीसी ने दूसरी नागरिक विमानों की इजाजत दी है, इसका अर्थ यह था कि प्लान पहले से तैयार था कि वो सड़क मार्गेंगे, वहां किसान आएंगे, वहां चक्का जाम करेंगे, कोई काला झंडा नहीं दिखाएगा, कोई पुतले नहीं जलाएगा। ये सारा सब कुछ लिखा हुआ था, सब कुछ पटकथा, वेल एक अच्छी पटकथा वहां पे मुझे तो नजर आती है। तीसरी चीज ये है कि अगर ये योजना बनी तो एक बार पंजाब सरकार को आपने सूचना तो किया होता। चन्नी ने अपनी अपनी पत्रकार वार्ता में कागज दिखाया है जो औपचारिक तौर पर पंजाब सरकार को भेजा गया है, उसमें कहीं भी इस रूट का जिक्र नहीं। अगर आपने 20 मिनट तक एयरपोर्ट पर जो है इंतजार किया और फिर जाने का तय किया, तो ये दिल्ली की गाड़ी 20 मिनट में तो नहीं पहुंच गई। जो आप बता रहे हैं पुष्परंजन जी के जो है दिल्ली की गाड़ी ने वहां अचानक प्रकट हो गई, इसका अर्थ यह था कि पहले से तैयारी थी। अच्छा, अगर आपने दिल्ली की ले जाइए, आप प्रधानमंत्री हैं, एसपीजी हैं, सारे हम सबके माननीय हैं, सम्माननीय, हम सब चाहते हैं कि उनको वो सुरक्षित रहें, लेकिन भाई पंजाब सरकार को तो बताओ। चन्नी ये कह रहे हैं कि हम तो बार बार ये कह रहे थे कि हम आपकी सुरक्षा के लिए पूरी जितनी हिफाजत कर सकते हैं वो करेंगे, और हमारा डीजीपी तो आपसे लगातार बात कर रहा है। मुख्यमंत्री आमतौर पर इसमें आते नहीं हैं आड़े, लेकिन इसमें चन्नी ने इसलिए सफाई दी क्योंकि ये पंजाब सरकार पर आरोप लगा है। दूसरा, जब वो रुके, पंजाब सरकार की तरफ से यह कहा गया कि आप कोई दूसरा रास्ता चुन लीजिए।
दूसरा ये औपचारिक तौर पर, क्योंकि पंजाब सरकार के मुख्यमंत्री वो भी एक निर्वाचित और संसदीय शपथ लेके बने मुख्यमंत्री हैं, मैं उन पर भी झूठ बोलने का आरोप नहीं लगा सकता। तो जब पंजाब सरकार ने ये कहा कि आप दूसरा रास्ता चुन लीजिए, अगर वहां पे किसान बैठे हुए हैं, तो नहीं किया गया। वो कह रहे हैं फोन नहीं उठाया, जेपी नड्डा का वो कह रहे हैं मुख्य चन्नी के कोई फोन नहीं आया, अमित शाह का जो फोन आया उसकी टाइम और जो उन्होंने सब बता दी कि जो संवाद हुआ। तीसरी चीज ये है कि अगर मान लीजिए सब हो गया, मान लीजिए सब हो गया, प्रधानमंत्री जाना चाहते थे, राष्ट्रीय स्मारक पे जाना चाहते थे, 15-20 मिनट रुक गए बरसात में किसान, क्योंकि आगे चक्का जाम रास्ता रोके हुए थे। अब वो वहां से करीब करीब 1 किलोमीटर या 2 किलोमीटर, राजकुमार जी बताएंगे कितने पहले थे वो प्रधानमंत्री जी, जहां से उनको लौटा लिया गया। तो ये सुरक्षा में खामी कहां से हो गई? मेरी नजर में तो प्रधानमंत्री जी को जाके वहां किसानों के साथ संवाद करना था और नंबर स्कोर करना था। अगर वो ऐसा करते तो उनकी इज्जत बढ़ जाती, कई गुना बढ़ जाती। तो अंततः मुझे ये लगता है कि प्रधानमंत्री जी ने जो बयान दिया बहुत तीखी टिप्पणी है। आमतौर पर किसी प्रधानमंत्री से हम ऐसी उम्मीद नहीं करते थे कि जान बचा के आया। जान बचा के आया तो हमें आजकल की दुनिया में कौन सी चीज छिपी है राजीव जी? कोई विजुअल, कोई टेलीविजन के जरिए इतने आज क्लोज सर्किट टीवी होते हैं, हर चीज पता लग जाती है कि जान का खतरा कहाँ होता है, जान का खतरा कैसे होता है, कोई चीज छिपती नहीं है। हाँ, ये बात मैं राजकुमार जी की बात मानता हूं कि खाली कुर्सियां थी, हो सकता है कारण रहा हो, नेताओं को भीड़ पसंद होती है और जितना कि हम माननीय प्रधानमंत्री जी को जानते हैं उनको भीड़ से संवाद करना बड़ा रुचिकर लगता है, उनका प्रिय शगल है कि वो भीड़ के साथ मतलब बड़ी संख्या में लोगों को संबोधित करें और उन तक अपनी बात करें, संवाद करें, ये उनका शौक है, शगल है। लेकिन अगर उस समय कुर्सियां खाली थी तो मैं संदेह का लाभ इसलिए देना चाहता हूं कि आजकल हम लोग भी पच्चीस, मैं 25 साल तक टेलीविजन का रिपोर्टर रहा हूं और टेलीविजन में हमने देखा है कि जो, जो रैली में सभा में 11 बजे कुर्सियां खाली हैं, वो जो कुर्सियां हैं 2 बजे तक भर जाती हैं। तो हो सकता है कि विजुअल पहले का हो, बाद में ये लगा दिया गया हो, मैं उसको संदेह का लाभ देना चाहता हूं। लेकिन अगर किसी की जांच होनी है तो इसमें बीएसएफ और एसपीजी उनकी जांच पहले होना चाहिए। तीसरा एटी जो एयर ट्रैफिक कंट्रोल है उसकी जांच होनी चाहिए, उस दरमियान कितनी फ्लाइट्स निकली उनकी जांच होनी चाहिए, बठिंडा से किस किस आधार पर वो रिपोर्ट फ्लाइट उनकी हेलीकॉप्टर नहीं उड़ा उसकी जांच होनी चाहिए, और पंजाब सरकार को जानकारी क्यों नहीं दी गई इसकी जांच होनी चाहिए, और पंजाब सरकार ने की जो निर्देश, जो आग्रह था, अनुरोध था कि कोरोना है, बरसात है, किसान आंदोलन है, आप कृपया मत आइए अभी, फिर आ जाइए, हम सामान्य बना लेंगे तब आ जाइए, तो उनकी क्यों नहीं सुनी गई, ये मेरे ख्याल से जांच का विषय है। जी राजीव।
जी जयशंकर जी, क्या ये टोटल?